आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूँगी जो आपके घर और kitchen के कामों को आसान बनाएँगे। तो हमेशा की तरह आपको आज का वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर एक लाइक करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का मेरा पहला हैक है, इस तरह के जो क्रीम के डिब्बे वगैरह होते हैं, जिस जब उसमें ख़त्म होने लगता है क्रीम तो हमें निकालने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है, उसमें एयर आ जाती है तो निकलता नहीं रहता है। तो इसका सिंपल सा एक ट्रिक है, आप उसको ना उल्टा करके रख दीजिए। तो उल्टा करने से क्या होगा, जो भी बची हुई क्रीम जो होगी ना, वो आप है ना, वो नीचे की तरफ आ जाएगी। तो आपको जब भी ज़रूरत होगी निकालने में बहुत ही ईजी होगा, आराम से वो निकल जाएगी। तो आपको करना कुछ नहीं है, इसमें बस डिब्बे को उल्टा रख देना है और आपकी जो भी क्रीम है आराम से बाहर निकल आएगी और आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आज का मेरा अगला हैक है, इस तरीके से जब गिलास वगैरह जब हम लोग का फंस जाते हैं धोने के बाद, उसमें क्या होता है एयर बैठ जाती है, तो उसको भी निकालने का एक सिंपल सा ट्रिक है, आप गैस पर डायरेक्ट उसको रख दें। आपके जो भी कटोरी या गिलास वगैरह जो एक दूसरे में फंस गए हुए हैं, टाइट हो गए हुए हैं, तो इसको रखने से आप देखिएगा एक ठक सी आवाज़ आएगी और वो अलग हो जाएगा। और इस जो भी क्यों ये किस कारण होता है, बस इसके अंदर जो एयर जो टाइट हो जाता है ना, बैठ जाता है उसके कारण। तो बस ये गैस पे रखने से ये आपका अलग हो जाएगा और सावधानी से जो भी बर्तन है ना वो गर्म होंगे, तो इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। बहुत टेस्टेड हैक है, मैं इसको हमेशा ट्राई करती हूँ जब भी मेरे साथ ये प्रॉब्लम होती है। तो आज का मेरा अगला हैक है, ये राजमा वगैरह या छोला वगैरह जब हम लोग भूल जाते हैं भिगोने के लिए और हमें इमरजेंसी में बनाना होता है दो घंटे में, तो कैसे होगा? तो आप बस कुछ नहीं, आप उसको गर्म पानी में थोड़ा सा रख दें तो आप आराम से दो घंटे में आप उसको बना सकते हैं। ये राजमा हो या छोले हो या कोई भी चने वगैरह हो, तो इस तरीके से आप गर्म पानी में रख देंगे तो बहुत जल्दी वो फूलने का जो प्रोसेस होता है वो हो जाता है। तो आज का मेरा अगला हैक है, इस तरीके से जो बैग में जब हम लोग का दाल वगैरह या कुछ भी रहता है तो बार बार खोलने से अच्छा है कि हम इसको एक कंटेनर का रूप दे दें। तो इस तरीके से माजा के या बिसलरी या कोई भी बॉटल हो तो इस तरीके से आप उसको कट कर लें और उसके अंदर से उसका जो दोनों वो होता है थैले का जो होता है, तो उसको आप इस तरीके से निकाल लेंगे ना और इसको टाइट से कर देंगे तो आपका आराम से एक घर में कंटेनर बन के तैयार हो जाएगा और उसका आप कैप लगा दीजिए। तो आपको जब भी ज़रूरत होगी तो आप इस तरीके से लीजिए, उसका ढक्कन खोलिए और आप अपना जो भी जितना भी आपको ज़रूरत है आप उतना निकालने के बाद उसको फिर आप उसको ढक्कन को लगा के आप रख दीजिए। तो ये ज़्यादा भी आपका स्पेस भी नहीं लेगा और आप आराम से एक बड़े से कंटेनर में इस तरीके के बहुत सारे पैकेट्स बना के आप रख भी सकते हैं। तो एक ये पुराना सामान का हम यूज़ भी कर लेंगे और एक अच्छा खासा कंटेनर भी बन जाएगा। तो चलिए अगला हैक है, इस तरीके से धनिया वगैरह जब हम लोग मार्केट से ख़रीद के लाते हैं तो क्या होता है दो तीन दिन के बाद ये सूखने लगता है, ख़राब होने लगता है। तो हमें करना क्या है, बस ये जो ख़राब धनिया का जो पत्ता वगैरह है उसको छाँट कर आपको एक कोई भी आप बर्तन ले लीजिए। मैंने यहाँ पे गिलास कांच का लिया है, आप गिलास कप लिया है कांच का, आप गिलास भी ले सकते हैं वगैरह कुछ भी ले सकते हैं। उसमें इस तरीके से आप धनिया को रख देंगे ना तो ये बहुत अच्छा ये फ्रेश रहेगा दो तीन दिन तक ज़्यादा। और जब भी आपको ज़रूरत हो आराम से आप बना सकते हैं, क्योंकि हमेशा बार बार मार्केट से जाके लाना तो ये पॉसिबल होता नहीं है। तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। आज का मेरा अगला हैक है, इस तरीके से प्याज हम लोग को किचन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है प्याज को कट करना। तो एक सिंपल सा इसका तरीका है। इसको जब हम लोग कट करते हैं ना तो आँखों से आँसू निकलने लगते हैं, तो वो प्रॉब्लम ना हो उसके लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से प्याज वगैरह जो है होते हैं ना उनको छील लीजिए। जितना भी आपको प्याज काटना है उसके बाद इनको आप है ना एक कटोरी में पानी रखकर आप उसमें रख दें पाँच मिनट के लिए। तो इससे जो भी उसकी जो झांस है और आँखों में जो जलन वगैरह होती है ना वो आपको नहीं होगी। तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा किचन में, तो ये हमारे बहुत मदद आएगी इससे। तो मेरा आज का अगला हैक है इस तरह के कंटेनर वगैरह जो होते हैं, जो हम लोग रेस्टोरेंट वगैरह से खाना वगैरह मंगाते हैं तो घर में पड़े ही रहते हैं, तो इनका भी हम बहुत अच्छे से यूज़ में ले सकते हैं। हम लोग का सरसों तेल वगैरह जो या रिफाइंड ऑयल या कुछ भी ऑयल होता है तो हम लोग जहाँ पे भी रखते हैं वो सरफेस हमेशा आप देखते होंगे ऑयली हो जाता है। तो वहाँ पर इन ढक्कनों को हम रख सकते हैं इन तेल के डिब्बों के रखने के लिए। तो आपका जो भी ऑयल वगैरह होगा वो इसी ढक्कन में जाएगा। आप इसको चाहे तो दो तीन दिन में वॉश भी कर सकते हैं और इसमें रखने से क्या होगा, आपका जो भी सरफेस है वो गंदा नहीं होएगा। तो आज का मेरा अगला हैक है इस तरह के नेट बैग्स को इस तरह के नेट बैग्स हम लोग जब मार्केट से फल वगैरह लाते हैं तो हम लोग को मिलते हैं, तो इनका भी बहुत अच्छा एक यूज़ में हम लोग ले सकते हैं। हम लोग इसको फेंक ही देंगे बट इसको भी यूज़ में ले सकते हैं। जब हम लोग कभी बाहर कहीं जाते हैं ज़्यादा दिनों के लिए तो हम लोग के घर में आलू प्याज तो हमेशा रहता है, तो उसका है ना ख़राब होने का डर ज़्यादा होता है। तो अगर हम कहीं बाहर जा रहे हैं तो इस तरीके से नेट पैक्स में रख कर अगर आप हम कहीं टांग देते हैं उसको तो ये जल्दी ख़राब नहीं होगा, आराम से आठ दिन चलेगा। इसमें जो एयर होती है ना वो आर पार जाती रहेगी तो बिल्कुल भी ज़्यादा ख़राब नहीं होगा। अगर हम किसी डलिया वगैरह में रखते हैं तो ये जल्दी इसका ख़राब होने का डर रहता है। आज का मेरा अगला हैक है इन आटों को लेकर। तो क्या है, अभी बरसात का टाइम आ रहा है तो आटों में जल्दी झिल्लियाँ सी पड़ जाती हैं, तो इसमें अगर आप तेज़ पत्ता रख देंगे ना तो इसमें झिल्लियाँ वगैरह नहीं पड़ेंगी और काफ़ी दिन तक ये चलेंगी। आप जिस कंटेनर में आपका आटा है उसमें बस ये सात आठ तेज़ पत्ता रख दें तो बस आपका जो भी आटा है वो एकदम सेफ़ रहेगा। तो अगर आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। तो ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ मैं लेकर आती रहूँगी। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू.